हेलो एंड वेलकम तो आवर चैनल फिसिक्स गुरुकुली राजो के इस बीटी शेशन मा हम ये स्टडी गरने गई राचो साइंटिफिक नोटेशन महने को कियो तेस बाची हामी परोला अर्डर महने को कियो लिस्ट काउंट एंदें सिग्निफिकेन फिगर और फिगर और फाइनली एकुरेशी रा प्रिसीजन को बिचको दिफिरेंस बीटून हमी पर नगे राचो साइंटिफिक नोटेशन बनने को कियो कुनायपनी मेजटेशन मा रिप्रेजेंड गरने को दिफिगर नंगे घर्णे फिगर राखने गर चो जस्तो हामी इस को लाइग बूजनु को लागे हामी एक्जाम्पल लेओं हामी इस्क्रीन में एक्जाम्पल हेरने मुझा लाइग फाइफ फोर थी एट फोर मीटर ओके सो दाट्स 54,384 मीटर अब यो वैलूला हामी साइंटिपइपीक नोटेशन माद प्रिजन्ट गरने हो वने आमी संग यह डेसिमल लेखे को जाहिना मनिं तियो सबंधा डीजिट को लास्ट माने बुजनु परने हुँँछ हा तो यह डेसिमल ठाके फोर को लास्ट माँ छा ओ परियो. So, आमीले 4 ताइम्स लेप तीरे शिप्ट गरों. So, in that case, the value तेसो बावर को साइड मा increase गरों. So, हामीले कती चोटी याँ लेप शिप्ट गरेगो थियो? So, 4 चोटी हामीले लेप माशिप्ट गरेगो थियो. तेसो बावर डेसिमल लेप तीरे शिप्ट हुदा, नमबर डेकरीस हुँँँचा. तेसा हीले पावर लाव इंक्रीज गरनू पर चा. राव पावर लाव इंक्रीज गरनू को लागे हामी एड गरने गर्चो. So, 10 को माथी मा हमीले केई थिये नहोंने 10 ती पार 0. So, 0 प्लस 4 विल भी 10 ती पार 4. So, the final answer विल भी 5.43 इंक्री ती ती पार प्लस 4. Now, we move to the next question. 864 008 009 kg. यो धेरी ठुलो मैं ग्निचूर चा. अबा, इसला हमीले 100 साइंटिफिक नोटेस न मा लेकने होगाने, हमीले 10 को पार मा लेकनू चा. So, decimal ठाकी 9 को लास्ट मा चा. अबा, हमीले यो decimal ले 9 को, 9 बाटा shift गरना ठाकी 8 को 8 पाची लेखनू चा. So, इसको लागी हमीले यो decimal ले 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 टाइमस shift गरनू परे left मा. Left मा decimal shift हुनू को मतलाब number decrease भा. So, power increase हुन चा. याद राखनो ला, इको राला हमीले compensate गरनू परने हुन चा. So, 10 to the power 0 plus 8 will be 8. So, इसको फाइनल एंसर भा, 8.64 into 20 to the power plus 8 kg. So, हमीचे नेक्स्ट कोईशन चा. 0.12345, 5 ओटा 0, तरस पाची 5, 6, 3 meter. अब इसमा हमरो याँ हेरे राचु प्राब्लम किया चा कि decimal जुन चा त्यो 1st non-0 digit पाची चा. जब कि यो डेसिमाल लाइ 5 पची हुनू परने हो. याँ इसको लाइके हमी के गर चो? यो डेसिमाल लाइ ठाके, राइट साइड मा हमीले shift गरनू पर यो. ठाचा कि डेसिमाल राइट साइड मा shift हुदा, number increase हुन चा. So, number increase बहाँ बने, power decrease हुन चा. So, यहाँ किना बरे? हमीले 6 ताइमस ले increase गरे को चो. So, डेसिमाल ठाके 6 ताइमस shift गरे पाची, ठाके तो 5.6 हुन चा. 5.63. So, that will be 5.63. तेसर यहाँ हमीले 10 को पावर मा यहाँ subtract गरनू परने हुन चो. So, 0-6 is minus 6. So, final answer will be 5.63 into 10 to the power minus 6 meter. यहाँ माटा हमीले एगनम basic को डाके भुजियो कि decimal left मा shift गर्दा, हमीले 10 को पावर मा चे क्ये गरनू परने हुन चा? Add गरनू परने हुन चा. किना मने number decrease भागो चा. तेसर यहाँ decimal right तीर shift गर्दा, number increase भागो चे तेसर ले power decrease हुन पर चा. So, यहाँ मीले 10 को पावर मा subtract गरनू परने हुन चा. यहाँ बेसिक आइडिया हो कुनेपनी को डालाई magnitude लाई scientific notation मा कासरी लेखना सक्छो. And the next topic will be order of the magnitude. Okay, so order लाई चे कासरी लेखने हुन चा. So, यहाँ मीले 10 को पावर मा रिप्रेजेंट गरनू हुन तेसर मा हमी 10 को पावर बायक अन्या कुनेपनी digit लेख देनू जा सारी scientific notation मा लेखने गर थी हो. So, यहाँ बेसिक लाई आइडिया हमीले के रूल सारू बूझनू परने हुन चा. So, यहाँ लागे हमी एग्जाम्पल लें पहला 1 देखी 10 को scientific notation से लेख नावनू पर्यों. So, हमी चा. 1 देखी 10 समको digit मा अगर यादी digit 5 बंदा स्यानू छा बने जस्तो 1, 2, 3, 4 यह 4 दिजिट 5 बंदा स्यानू छा तेसर मा हमीले यह नेगलेक्ट गरने मिल चा. यह था हमी सीधा आटाई दिने हो. तेसर में डिजिट 5 यह 5 बंदा ठूलो छा यानी 5, 6, 7, 8, 9 या 10 चा बने हामी तेसला यह 10 को पावर 1 लिखने हो. Is that clear? याद राखनों मिला 5 बंदा स्यानू स्यानू समको चा बने सीधा तेला आटाई दिने हो. रा 5 रा त्यों मन्दा ठूलो छाओ मने हामी तेसलाइ 10 को पावर 1 दीने हो जस्तो जस्तो हामी लाई यहाँ नमबर छा 55 अब यो 55 लाए हामी ले ले खें गर्णू पर्यो और मा रिप्रेजेंट गर्णू पर्यो तो 55 हने को के होता यसको लागे हामी 55 को लास्मा डेसिमल छा यो डेसिमल अठाके 5 रा 5 को बीच मलाओ, so that will be 5.5 किना मने यो नम्बर डिक्रीज भागो छा तिसलाइ पावर इंक्रीज हुँँँच एक चोठी डिक्रीज भाग तेसलाइ एक चोठी पार इंक्रीज हुँँँच So that will be 5.5 into 10. You know that 5.5 into 10 is 55. आपर 10 को मातल में यह होँँँछा. तेसला एक चिन समा स्टॉप गर राखाम. यहा 5.5 हने को नंबर जुँँछा, तो 1 रट 10 को भीच माँँछा. किना मने यह नंबर 5 बंदा ठूलो छा, तेसला आपर 5.5 को ठाव मा ट्याँ चाहिए 10 लेखना गई राखाँ. So 10 को पावर 1 लेखना गई राखाँ. So यहा 5.5 को ठाव मा 10 into पहला देखिए 10 थियो, तो 10 into 10 is 100, so 10 to the power 2. 10 to the power, पावर मा जिए राख शाय आपर भावर. अबा हमी स निक्स्ट एग्जामपल हे रूम, हमीसे निक्स्ट एग्जामपल था, 865. यह 865 मा डेसिमल ठाके 5 को लास्ट माँ छा, तेसा इले, हामिले यह डेसिमल लाइ, 8 को ठाके लास्ट मा लाउने बने, 8.65 इन्टो 10 तो पावर 2, तो 8.65 बने को 10 हो, 10 इन्टो 10 तो पावर 2 बने को, 10 तो पावर 3 भाय, यानी 1000, तो अबिसली, 865 बने को, यह डेसा बने को, यह डेसिमल ठाके 5 को लास्ट मा छा, इन्टो 10 तो पावर 2, 6 केजी, नंबर डिक्रीज भागो चावने, पावर इन्क्रीज यूंचा, अब आ 5.49 बने को, कती बावता, that is greater than 5, so that will be 10, तो ठाव मा अमिले 10 लेख दिन्यो, किना मना, आमी यह सा पहला 10 को पावर मा लेखना गरे आच्छो, so 10 तो 10 तो पावर 6 केजी, so finally that is 10 तो पावर 7 केजी, so यो magnitude को order कती बावता 7 भाई सक्यो, यह सारी आमी चाहिए, order लेखना सक्छो, okay, so let's take another example, 0.000485 मेटर, अब यह सला आमी ले order मा लेखनू परने हो, okay, so आमी ले decimal ले चाहिए, non-0 digit पाची राखने हो, 4 पाची राखने हो, so in that case, आमी ले इसला कती चोटी शिफ्ट गणू परे, राइट मा, 1, 2, 3, 4 चोटी, so that will be 4.85 इन्टो 10 तो पावर माइनस 4 मीटर, 4 चोटी शिफ्ट बागो जो तेसले, राइट मसीर भागो जो तेसले, minus 4, number increase भावर पावर डिक्रीजिंच, now 4.84 भाने को क्यो होता, that is less than 5, so तेसले हमी ले सिधा रिप्लेस गर धीनो 10 तो पावर 0 ले, या 1 पे लेखदाऊंच, so 10 तो पावर 0 इंटो 10 तो पावर माइनस 4, so एसको एंसर भाद 10 तो पावर माइनस 4 मेटर, so एसको अडर चाहिए काति भाथा, minus 4 भाव. So, let's take another example, आमी संगा और को एंसम्पल छा, 5 राइसमा चारोटा 0 राखं, 5, 50,000 मेटर, in that case या आमी संगा चारोटा 0, so that will be 5 इंटो 10 तो पावर 4 मेटर, and then आमी लाइ याँ 5 राइसमा चारोटा 0, so 10 इंटो 10 तो पावर 4 मेटर, so that will be 10 तो पावर 5 मेटर, so 50,000 इस नेरली इक्वल तो 1 लाइक, that's आमी अडर माँ चाहिए अप्रोक्सिमेट वैल निकाल चाहिए अग्जेक वैल चाहिए निकाल दाए नू, अटर ले आमी ले देरे ठुलो मैगनिचीव चाहिए और देरे स्यानो मैगनिचीव ले एक करका सां कंपेर गणनुमा के गर चाहता, help गर चाहिए अब आमी चाहिए अटर निकाल ले गर चाहिए अब आम्रों नेक्स्ट कॉंचेप भनेको list count हो, सव बन्दा ताला माँद, 0 cm, थे सबची 1 cm, 2 cm, 3 cm, 4 cm, 5 cm है और यो सिच्वेसन मा हमी ले, ले जिए सेंटीमेटर ले रख को लेंधने वा ने, हमी तेसमा, जीरो दे चाहिए यहां cm scale लेको छो, so in that condition, आमेले याथ 12 cm लेकनू परे याथ 13 cm लेकनू परे हो, so 12 और 13 को भीच मा ठाकी गयाप 1 cm को छा, so 1 cm भाना, आमी स्यानो चाहिए यहां cm scale ले मेजर गढना सक देना, तेसारी ने आमेले meter scale लिने हो बने, ठाकी जला मा 0 हुँँचे तेसपची 1, 3-2, 3-3, 3-4, एसारी 0, 1, 2, 3, 4 को बीच चाहरू मा, आमें कुने मार्किंग हरू छाहिए न, ठाकी एक-एक मीटर को गयाप मा मात रही छा, so 30 मीटर ये scale लेरा आमी 1 मीटर भंदा स्यानो लेंद ना मेजर गढना सक देना, प्रवाइड़ त्या मीटर को यूनिट मात र हुना गई रहाको हूंच, so basically हामी से लिस्ट काउंट को कुड़ा गरने हो भंदे दुएटा हैमस इंस्ट्रूमेंट को आमिया कुड़ा जना कि रहाचो, जस्तो स्क्रिव गज रा भर्नियर कैलिमबर, so स्क्रिव गज को कुड़ा गरने हो भंदे, स्क्रिव गज माइक्रो रा सर्कूलर स्केल मा जमा कती ओटा डिविजन हुनच, ता हंडे ओटा डिविजन हा मिले लिया हाचो, so in that condition, लिस्ट काउंट विल बी एक्वाल टू, फीच बाइ नंबर अप्सा डिविजन अन सर्कूलर स्क्रिव गज इस एकल टू 1 mm by 100, and that is equal to 0.01 mm, तेसर इने भर्निय कैलिपर को कुड़ा गरने होँने, या लिस्ट काउंट को वैलू हुनच, 1 मेन स्केल डिविजन माइन स्केल डिविजन, 1 भर्नियर स्केल डिविजन, so in that condition, आमिले या मत निकालने होँने, so या बनी आमरो वैलू आँच, 0.1 mm, so यो दूटा ला हमिले गरने होँने, श्क् आँच, so that is the concept of list count, now we'll move to the next concept, जला आमिके बन्चो तो significant figure बन्चो, okay, so significant figure बने को, फुने पनी measured value को magnitude मा, जती पनी digit सरू, 100% sure भरा आमिले ठाब अकू हुन चा, त्यो plus यो ता जुन digit uncertain चा, त्यसला आमिके बन्चो ता significant figure बन्चो, so screen मा हेरनू अला, हामिशन या लेट सेंटिमीटर स्केल छा, राइट साइड मा मिलीमीटर स्केल छा, रा बीच मा हमिले योटा राद राखिया छो, एकशिन को लागे मानूं के हमिले यो राद को true length था छा, जसको true length भने को 125.8 mm हो, या 12.58 cm हो, okay, so हमिले यो राद लिया, चाहिं, cm scale ले लेंध मेजर गरने हु बहलूलाई चाहिं, रिड गारला, रिपोर्ट गारला, 13 cm या 12 cm, okay, 13 cm या 12 cm, so in that condition, उसले 13 cm रिपोर्ट गारला, 1 रा 3 दू इता डिजित आयो, 1 डिजित मात सब स्योर सा 100%, कि यो 1 मने को 100% को रेक्ट हो, अब सेकें जुन डिजित से 3, तो चाहिं, तेसमा मानसे ले परने हो, यानि तेसले 12 रिपोर्ट गारने हो, कि 13 रिपोर्ट गारने हो, किना मने वह एक्जेक्ली इताई, 12 मा या 13 मा को इंसाइड गारिए आखो, चाहिं ना, रहे यो cm या 12 रा 13 को बीच मा मेजर ने गारना सक्दाई ना, किना मने इसको list count बाने को 1 cm हो, तो 1 cm को बीच तेसले मा पने दुटा डिजित आया, 1 रा 2, यो दुबई हामरो, 1 certain रा 2 uncertain रा 2 रा 2 significant figure रा, so number of significant figure is 2, अब हामी राइट साइड मा हेरों, राइट साइड मा हामी साइड मिलिमेटर एसकेल छा, ठाके 12 cm को ठाव मा, राइट साइड मा, 120 mm होंचा, रा 13 cm को ठाव मा, 13 mm होंचा So, किना मने यसको list count, 1 mm होंचा, किना मने यो mm होंचा, 120 mm, 120, 122, 23, 24, 25, अब हामी केर रा, so यसको जुनी end point होंचा, यो 125 रा 126 को बिचामा पडि रा आचा, exactly चाहें 125 मनी चाहिना, रा exactly 126 मनी चाहिना, so in that condition, हामी यसको मेलू याता 125 रिपोट गरने हो, याता 126 रिपोट ग और 125 लेकित्यों हो बहने, हामी हना 122, 7 rapid uncertain digit हो, तरह 5 भने को uncertain digit हो, so तेसे यहां significant figure जमा three हो 126 मने रिपोट गर दा पनी, 10混 या रिपोट गरने हो click, 11 của, 16 casting, unsatan, so या अपनी significant figure 3 हो, सो यह सरी हामी लिस्ट काउंट लाई decrease गरताई जाने हो बने सिग्निफिकेंट फिगर जुन चा मेजरमेंट को त्यों बारताई जानचा और अकुरेसी पनी बारताई जानचा एक शिन पहला हमी ले रिपोर्ट गरेको बारताई जुन थिओ त्यों थिओ वन ट्वल्व सेंटीमेटर यानी 120 मिली मेटर आथवा 130 मिली मेटर अब आमी अजे मेजर बारताई अकुरेट ट्रू बारताई लाई लाई लिस्ट काउंट लाई decrease गररा अब आमरो रिपोर्टिं 5.8 मिली मेटर समा जाना सकेको चाहिना किना बने इसको लिस्ट काउंट 1 मिली मेटर हो 0.1 मिली मेटर चाहिना तेसले आमीले क्ये हरी हो कि लिस्ट काउंट ला आमीले जती decrease गर दे जाने हो बने आमरो measured value मा तेती बड़ी significant figure आऊँद ही जानचा रहा accuracy पनी के उदी जानचा बड़ी जानचा ता बड़ी जानचा ता बड़ी जानचा ता बड़ी जानचा So, accuracy भने को टर्म भने को एसले क्ये हरा हो चाहिना कि आमरो measured value magnitude value true value को कती close छा There is no way, just perfectly आमी, there is no way कि आमी perfectly 100% accuracy संगा true value निकाल न सक्छोगते So, हैले आमी generally mean या average value लाइचे true value भने रा बुझने गर छो So, in that condition, accuracy भने को true value को कती close measured value छा In Dubai को बीच को gap लाए आमी के बन्चो ता error भन्चो So, error जाती कम चा, accuracy त्याती बड़ी उन्चा So, accuracy चाहिं के-के कुरा माँ depend गर छा, significant figure मा र लिस्ट काउंट मा So, significant figure भर दा accuracy भर छा List count भर दा number significant figure भर छा, त्यसे इले accuracy भर छा तार, error भर दा accuracy जाए गर छा Now, हामी magnitude मा significant figure कसरी पता लगाउना सक्छो त्यों चाहिं प्रोसेस हें रागे राच, rule सर्व हें रागे राच Screen मा हाणनू पहलो rule जाती पनी non-zero digits सुन चा, त्यों सपहले हामी significant figure भीतरा count गर दे गर छो जस्तो, example मा हाणनू अला 4, 2, 5, 6, 3 cm अब एस मा हामी संग जमा 1, 2, 3, 4, 5 वाटा digits चा अब 4, 2, 5, 6 मा 100% सियोर चा, त्यों 3 cm मा हामी रागे रागे 3 मा डाउट चा सो यान रोटा नमर अब significant figure भाने को 5 वाटा भायो Next is 8.234, all are non-zero, so number of significant figure is 4 2.6, all digits are non-zero, so number of significant figure is 2 The next rule, next rule एके बहन चा कि non-zero digit को बीच मा जती पनी 0 चा, सब चाहिं significant figure हुंच non-zero digit को बीच मा, जती पनी 0 रुचा, साब लाए आमले significant figure को रूप मा काउंट गरनू परने हुंच Example को लागे रूमता, 4.0035 यासमा यो 2-0, 4-3 को बीच मा भागो कारनले, यासला है पनी आमी काउंट गर जो So, total number of significant figure is 5 Next example, 2, 0, 0, 0, 8 So, याँच है 3-0, 2-8 को बीच मा भागो, so we'll count that So, total number of significant figure is 5 2, 0, 5 यासमा पनी 0, 2-5 non-zero digit को बीच मा भागो, so significant figure is 3 Next, 1, 0, 1 यासमा 0, 1-1 को बीच मा भागो, जुन दुबे non-zero So, total number of significant figure बागो, याँच है 3 बागो So, now we'll move to the next rule Next rule ले के बागो, कि जत्ती पनी 0, non-zero digit पचे आऊँछा हमी याँ जत्ती पनी rules बनी डाचो, सब measured value को लागी हो किन हमनी significant figure आँच है जाएले पनी measured value याणी magnitude को लागी measurement को लागी define गर नेगर चो, यह कुराला याद राखना होला बिना measurement को जत्ती पनी हमी numerical value लेक्षो, यह सपाई को significant figure undefined हुँँचा So, all 0 on the right side of the non-zero digits आँ significant figure Example महन ओला, 6200 cm याँ यो 2 जुन 0 चा, यो 6 to non-0 पचे आँचा So, तेसे लिए number of significant figure 4 भाए तेसे लिए next example 200, 200 So, 2 पचे दुबए 0 आए, so we'll count that So, number of significant figure 3 भा, 2.0 So, याँ चाहिँ decimal पचे 0 आए, तेसे लिए हमी याँ number of significant figure याँ 2 पचे आँचा, 2 भाने को non-zero Non-zero पचे आँचा आँचा, तेसे लिए significant figure भाए 6.000, so याँ पणी हमी संगा decimal पचे आँचा And 6 non-zero हो, so तेसे लिए हमी याँ significant figure मा लेख सो So, 6.000, so that's number of significant figure will be 4 Okay, now the next rule is, याँ पणी जीरो हुँँचा, याँ पणी जीरो हुँचा Left side of non-zero digit मा, non-zero digit को left side मा भाखो याँ पणी जेरो हुचा, तेसे लिए significant figure मा काईले काउंट गार देनो Provided तो number 1 बंदा स्थेयानो चा Provided तो number 1 बंदा स्थेयानो चा किना मने 1 बंदा ठूलो भाख भाख भाने Already non-zero digit आँचा Non-zero digit को बिच मा जुन जेरो हुँचा So, example एरो, 0.0035200 cm याँस मा आमी केर रहा चा कि यो जुन 2 बटा 0 स 3 बंदा अगारी यो Significant figure मा count भाख भाख किना मने यो number as a whole 1 बंदा स्थेयानो चा More over याँसाई left side मा को ने non-zero digit पनी चाए न तेसल यो 2 बटा 0 आमीले count भाख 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 So, in that case, याँसाई number of significant figure 1, 2, 3, 4, 5 मात्री भाख 3, 5, 2, last को 2 बटा 0 Significant figure भाख Next example, 0.01 याँसाई 0.01 मा दुईटा ही left side को 0 आमीले count भाख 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 So, the number of significant figure is only 1 Okay, next example is 0.02 00 So, एसमा फेरी दुवई side को आमीले left side ना दुवई 0 आमीले count भाख भाख So, right side मा आमीसाँगा 2 इटा 0 चा So, 2 and 2 इटा 0 So, total number of significant figure is 3 2, 0, 0 तिंटा ही significant figure हो याद राकनु वield इटा Diguarts are significant figure And number बाख भाख भाख So, 4 0.0035 हमेले, यह सब पाइ 0 आमीले count भाख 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 So, 1, 2, 3, 4, 5, 6 Total number of significant figure is 6 And the significant figures are 4, 0, 0, 0, 35 These are significant figures And the number of significant figure is 6 So, significant figure पाउने हाँ है कांच नामबर शिक्निफिक इन फिगर कांट नावत इना है . नेक्स्टूलिश देते पाउने कांच पर दाउने ही। पाउने हैं, सिग्निफिकन फिगर मनें कांच पर दानी हो। 625 इसे भीासश प्रक्रवाने, सिंधा रहा है. तो 625, तीन ओता नव्टा नौन जिरो डिजिर शा, तो नंबर अप सिग्निफिकन थिरी वा, next, 4.03 इंटो 10 तीपार 12 के जी, यहसमा पनि आमीचला 10 तीपार 12 संग मतलब शाया, 4.03, तीन वोटा नोन जिरो डिजिट छा, रोटा जिरो नोन जिरो को बिच्चम आचा, तो यह पुरानो डूल लगावने, तो नमबर अप सिग्निफिकेंट फिगर 3 हुआ, नेक्स 2.1 इंट पार 18 मेटर, यह समा आमले 18 मतलब चैने 2.1, विचा नोन जिरो डिजिट, तो नमबर अप सिग्निफिकेंट फिगर 2. सो शिग्निफिकेंट फिगर जाए ले पने, आम यह निहें मेजरमेंट को लाई डिफाइन गर छो, बिना मेजर्मेंट बाटा आको कुराको कुने सिग्निफिकेंट फिगर हुदाई ना जस्तो एक्जाम्पल 864 000 तीन वड़ा 0 सा केजी यहाँ नमर अप सिग्निफिकेंट फिगर सिक्स भो किना केजी लेखे को चो तो 864 तीन वड़ा 0 ना जीरो पाची को 0 चाहें सिग्निफिकेंट फिगर हुदा जेले पनी तो 864 तीन वड़ा सिग्निफिकेंट फिगर इस 6 नेक्स एक्जाम्पल 864 000 तर या चाहें कुने उनिट लेकर को चाहें इन डाग केस दिस इस अगाउंटिक नंबर तो या आमी लेखेंस तो टोटली अन्डिफाइंट, अन्डिफाइंट, अन्डिफाइंट भन्नू ने परेवने यामी जिरो लाग एक्स्टूट कर देनी 864 3 तीन वड़ा भन्ने थिरी बन्ने So, best answer will be undefined Now, the next concept is accuracy So, accuracy भने को योटा qualitative term हो जसले हामी लाई एस कोरा तो जानकारी दिन छा कि measured value को जुन magnitude उडछा त्यो true value को कती close चाता Measured value रड़ true value को भीच को जुन gap चा इसले हामी differences लाई error बन छो So, error जाती थोड़े हुँँचा accuracy तेती बड़ी हुँचा Moreover, accuracy लिस्ट काउंट मा पें डिबेंड गर चा List count जाती थोड़े हुँचा accuracy तेती बड़ी हुँचा हामी सब लाई था आचा list count थोड़े भाग बेला मा number of significant figure बड़ी हुँचा number of significant figure बड़ी भाग बेला मा हामी हेर चो की accuracy बड़ी हुँचा तेसा रिने, accuracy is inversely proportional to error error जाती थोड़े हुँचा accuracy चाहिए भाग बड़ी हुचा तेसा रिने, accuracy is inversely proportional to error अब ये कुड़ाले भुज़नू कला कि हामी यहाँ एक्जाम्पल लीन गेड़ा चो accuracy रा precision को slide महेरनू हाला हामी सांग दुई टेया मेजरमेंट चाहा A मेजरमेंट रा B मेजरमेंट A मेजरमेंट मा हामी सांग रीडिंग आखो चा रिपोर्टेट भैलू हारू 5, 6, 6, 7, and 8 ओके, सो जमां पांच वड़ा मेजरमेंट आमीले गरेको चो Let us suppose यहामेला यहा true value था राड को 6 cm चाहा So in that condition यह सापए value हारू True value को तर एगदम ही close That is 6 cm एगदम ही close तारा यह समा repetition एगदम ही थोरे चाहा कहले रिपोर्टिंग value 5 मा जान चाहा तो कहले 8 cm मा जान चाहा So the fluctuation यहा 3 cm को भाईडा हाचा So in that condition And measured value हारू को बीच मा बड़ी डिफरेंस एगदम ही थोरे चाहा So here हामी के वांचू को precision एगदम ही थोरे चाहा So true value को close भाववकार यहा हामी के वांचू Compatably accuracy बड़ी चाहा B measurement को comparison मा B measurement हेरो B मा एक जिना लेके की value रिपूट गड़े को चाहा यो चाहा ही magnitude हारू एक करका को चाही Value हा एकदम ही close भाववकार बने रिपीट भाववकार यहां So repetition बड़ी भावकार यहां Measured value हारू मा चाही Gyaap एकदम थोरे भावकार यहां Precision एकदम ही बड़ी चाहा हामरो यहां जुन central value चाहा 7 तो चाहां एकदम ही 6 तो चाहा तरह बागी value हारू टाड़ा भावकार यहां Accuracy एकदम ही कहाथा So experiment मा repetition थोरे भाववकार यहां Precision थोरे भाववकार यहां Accuracy बड़ी चाह B experiment को measurement मा Repetition बड़ी भाववकार यहां True value बहनदा ताड़ा भावकार यहां ऐसमाँ एकूरेसी एकदम कैचा थोरेखा . यावडियाँ ही चाय और सिётся कर दोपत्तु आ घर चाय अरा चि मेजर्मेंट का गरूम, सिसमिचल और सिसमेन्ट माव। था सρता मेजर्मेंट कर आ पकर कीफाater . चार चुटी मेजर मेंड गरता, 6 cm 666 रा एक चुटी 5 आको चा, तो यहां अजे अकुरेसी बढ़ी चा, तेसरी ने यहां प्रिसीजन पनी केच चा, रिपेटेशन पनी बढ़ी चा, तो बेसिकली अकुरेसी ले हामिला यू कुड़ा हे रहा हुँचा, कि मेजर्ट वैलू, यहां यहां काको एक कती कलोग चा, यानि मेजर्ट वैलू हर को बीच माँ जून स्प्रीडिंग हुँचा, तो यह स्प्रीडिंग ले जानाओने टार्मों प्रिसीजन, मोरोबर प्रिसीजन नम्मर अप सिग्निफिकेंट फिगर माँ डिपेंड गर चा, तो एक्चुली य कि प्रिसीजन ले अकुरेसी संगा कुने मतलब हो दाई ना, यह एक्जाम्पल में हेड़ू होला, हामी संगा true value चा, 125.689 cm, एक जना मांची ले मेजर गर पाची value जरू रिपोट गर यो, 131.823 cm, फेरी मेजर करता 131.823, फेरी मेजर करता 131.822, आरको चोटी मेजर करता 13 131.823, आरको चोटी फेरी मेजर करता 131.822, जो यह 3 चोटी 131.823 वालू रिपीट भागो चा, रह दुए चोटी 131.822 वालू रिपीट भागो चा, यह रिपीटेशन बड़ी चा, यह सपई बालू जारू को बीच मा, जुन फारक था एक्दमी थोरे चा, फ्लक्टुए फरस्ट्सूंज पीजम मार्किंग हीetus. तह सब लोल रे मार्किंग हैुआँ तिहाँ आवरेट केसी हैुआ एक्पीनट में चाको Model कि आसे का मने ही ब्रिस धरे दर्य नो भाग चाया हैुआ हैुआु तिह एक पर द म्हींचेए juvenile. तें इस सेकेंड केस माया है रोम एलोग ऊलर को सपोर्ट लाहर नो ला है इस माध जुन चा ती पन इस पोर्ट चालो चालो चाल यह करका को एक्दम एक क्लोज छा एक करका को क्लोज भागो कानल या प्रीसीजन बड़ी चाल रिपीटेसन थे पॉइंट मारी पीट चाल वेसी बढ़ी चाह, और मोरोबर यो चायटे ग्रीने स्पुट ए उटे ठाव मा रिपीट भाग को कानले यहा प्रिसिजन पनी के चाहता बढ़ी चाह, So I hope that आजा को जुन लेक्चर सा, जो ता पाई को लगे पके हल्पल भाला, If that is the case, please don't forget to like and subscribe our channel, It's me, R.P. Singh, signing up, have a nice day.